हेलो दोस्तों, आपका Alpha Institute में स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं लेक्चर नंबर 26 की, ठीक है। तो जैसे कि पिछले वाले में आपको बताया गया था कि आपको सल्फ़र डाइऑक्साइड के बारे में पढ़ाया गया था, ठीक है। सल्फ़र डाइऑक्साइड के बारे में आपने पढ़ा हुआ था कि भाई ये सल्फ़र डाइऑक्साइड के बहुत कैसे बनाते हैं और इनके भौतिक गुण क्या हैं, ये सारी दो चीज़ें आपने इसकी पढ़ ली हुए थे, ठीक है। तो सल्फ़र डाइऑक्साइड के भौतिक गुण और आपने बनाने की विधियां पढ़ ली हुई थी। अब हमें पढ़ना है रासायनिक गुण। इनके रासायनिक गुण यानी कि ये कौन-कौन से रासायनिक रूप से कौन-कौन से काम कर सकते हैं, उन्हीं के बारे में जानना है, ठीक है। तो भाई चलते हैं, बात करते हैं इनके रासायनिक गुण के ऊपर कि ये रासायनिक गुण असल में है क्या इनके, ठीक है। तो यदि मान के चलो हम दहन कराते हैं इनका, तो दहन हो सकता है कि नहीं हो सकता? भाई दहन तो उसी का होगा ना भाई, जलेगा तो वही जो जलने में सहायक हो या खुद जलता हो वही जलेगा ना, और बाकी सब तो जलेंगे है नहीं, ठीक है। तो क्या उनका दहन हो सकता है कि नहीं, हम देखेंगे अम्लीय प्रभाव देखेंगे भाई कि अम्लीय प्रभाव हो सकता है कि नहीं, ये अम्लीय हो सकता है कि नहीं, अम्लीय होता है कि नहीं, ये बात देख सकते हैं। और देख सकते हैं उसमें अपघटन भी करा सकते हैं इसका, हम करा सकते हैं भाई, उष्मा दे के हम इसका अपघटन कराएं। उष्मा देना और दहन कराना दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, अलग अलग प्रोसीजर है, ठीक है। बातें समझ आई क्यों? क्योंकि उष्मा देने का मतलब होता है सिर्फ उसे गर्म करना, जलाना नहीं होता है, ठीक है। और दहन कराने का मतलब होता है जलाना, दोनों अलग अलग है, ठीक है। बातें समझ में, दोनों अलग अलग प्रोसीजर है, तो दोनों को एक साथ मत रखना उसको, ठीक है। तो भाई बात करते हैं, पहले इनकी बात कर लेते हैं, दहन की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं भाई? दहन की। तो क्या एक बात बताना मुझे, क्या सल्फर डाइऑक्साइड को दहन करा सकते हैं? ज़रा बताना मुझे भाई, आप सल्फर डाइऑक्साइड का दहन करा सकते हो? यदि करा सकते हो तो बताना, हाँ या ना, जवाब देना फटाक से, लिखना भाई फटाक से कि आपको दहन करा सकते हो कि नहीं। तो हेडिंग डालो रासायनिक गुण, किसके भाई? सल्फर डाइऑक्साइड के रासायनिक गुण, सल्फर डाइऑक्साइड के रासायनिक गुण। उसमें पहला ही देखना है आपको दहन की प्रक्रिया देखनी। क्या देखनी है भाई? दहन की प्रक्रिया देखनी है कि दहन करा सकते हो कि नहीं। तो एक बात समझ लेना भाई, सल्फर डाई ना तो जलती है, पहली बात सल्फर डाई ना तो जलती है, दूसरी बात ना ही वो जलने में किसी के साथ सहायक होती। तो फिर भाई दहन कैसे कराओगे? बात मुश्किल यही पड़ती है भाई, उसको हम दहन कैसे कराएं, ठीक है। जब भाई वो चीज़ें न जलती है न जलाने में काम आती है तो क्या करेंगे, दहन कराना मुश्किल है। तो उसके लिए कुछ जुगाड़ लगाते हैं, ठीक है, वही जुगाड़ देखते हैं। तो लिख लेना भाई, सल्फर डाइऑक्साइड न जलती है, सल्फर डाइऑक्साइड न जलती है, न जलने में सहायक है, जलने में सहायक है, ठीक है। ना ये भाई जलती है और ना ही जलने में किसी के साथ सहायक है कि तुम जलो मेरे साथ आके, ठीक है। बात समझिए, यहाँ पे जैसे ऑक्सीजन होता है ना तो वो जलता नहीं है लेकिन दूसरों को जलाने में काम आता है। क्या करता है, दूसरों को जलाने में काम आता है। इनके साथ ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं, ये ऐसा कोई काम ही नहीं करते हैं, ठीक है। ना जल जलते हैं ना जलने के लिए किसी को आ, मतलब बाध्य करते हैं। बातें समझ में आई। अब क्या होता है भाई, कुछ धातुओं के साथ ये क्या करते हैं, परंतु इनको क्या करोगे, पहले तो आप इसको जलाओगे तो ये खुद में नहीं जलते हैं, खुद में नहीं जलते, लेकिन कुछ धातुओं के साथ मिला के जलाओगे वो धातु जलती है तो उनके साथ साथ में वो रासायनिक अभिक्रिया कर लेते हैं, वो जलते नहीं है, क्या करते हैं उनके साथ साथ में रासायनिक अभिक्रिया करते हैं। तो ठीक है, वही बात लिख देनी है। तो लिखोगे कुछ धातुओं के साथ, कुछ धातुओं कुछ धातुओं, जैसे मैं लिख सकता हूं मैग्नीशियम हो गया, पोटेशियम हो गया, सोडियम हो गया, इन सभी के साथ, ठीक है, ईटीसी, इन सभी के साथ जलाते हैं। इसे क्या करते हैं भाई, इन सभी के साथ क्या करते हैं, इनको मिला के जलाते हैं। तो मिल आ, कुछ धातुओं के साथ जलाने पर, जलाने पर यह रासायनिक अभिक्रिया कर लेती है, रासायनिक अभिक्रिया करके क्या बनाती है भाई, क्या बनाती है, लवण का निर्माण करती है। क्या करती है भाई, लवण का निर्माण करती है। बातें समझ में क्या करना भाई, ये खुद में तो जलती नहीं है, पहली बात ये खुद में क्या करती है, जलती नहीं है, लेकिन दूसरों के साथ मिला के जलाओगे तो ये क्या होती है भाई, जलना शुरू हो जाती है। क्या हो जाती है, जलना शुरू हो जाती है। बातें समझ में आई, बातें समझ गया, ठीक है। तो जैसे मैं कहूँ भाई मैग्नीशियम के साथ जलाते हैं, क्या करते हैं भाई, इसको मैग्नीशियम के साथ जलाते हैं, सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है। इनके साथ जलाओगे तो क्या करें भाई, इनके साथ जल के ये काम क्या करते हैं भाई, ये इनके साथ जल के ऑक्साइड का निर्माण करेंगे। क्या करेंगे, ऑक्साइड का निर्माण करेंगे, मैग्नीशियम ऑक्साइड का निर्माण करेंगे और क्या बना लेंगे भाई, सल्फर को बाहर कर देंगे। क्या करेंगे, सल्फर को बाहर कर लेंगे इस तरीके से, ठीक है। तो बैलेंस कर सकते हो, बैलेंस कर लेना, बैलेंस करने की दिक्कत नहीं है, ठीक है, बैलेंस हो गया। ये बात है भाई। इसका मतलब ये हुआ कि ये मैग्नीशियम के साथ मिला के जलाओगे तो ये जलते तो नहीं है, लेकिन क्या कर जाते हैं, उसके साथ रासायनिक अभिक्रिया करके मैग्नीशियम हाइड मैग्नीशियम ऑक्साइड और क्या बना लेते हैं, सल्फर का निर्माण करते हैं। क्या करते हैं भाई, सल्फर का निर्माण करते हैं, ठीक है। बातें समझ में आई इस तरीके से। यदि मैं इसको क्या करूँ भाई, पोटेशियम के साथ जलाऊँ, किसके साथ जलाऊँ, पोटेशियम के साथ जलाऊँ तो क्या करेगा, ठीक है, पोटेशियम सल्फाइड बनाएगा। क्या बनाएगा, पोटेशियम सल्फाइड लवण, लवणों का निर्माण करेगा। जैसे देखो के प्लस में एस ओ टू, इनके साथ जलाओगे तो ये क्या करते हैं, यहाँ पर थोड़ा से दो तरीके से लवण बनाते हैं। क्या करते हैं, दो तरीके से, S K two S O three बनाते हैं और क्या बनाते हैं भाई, K two S two O three बनाते हैं, ठीक है, K two S two O three बनाते हैं। बात समझ, दोनों के दोनों लवण है, ठीक है, बातें समझ, दोनों के दोनों क्या भाई अपने लवण हैं। बातें समझ में इस तरीके से ये रासायनिक अभिक्रिया करते हैं, लवणों का निर्माण करते हैं, ठीक है, बात समझ में आई। चलो भाई नेक्स्ट देख लेते हैं, अम्लीय गुण देख लेते हैं। अम्लीय गुण देखना है तो भाई जानते हो क्या करोगे, इसे पानी में डालोगे तो ये अम्ल की तरह व्यवहार करने चाहिए। क्या करना चाहिए, अम्ल की तरह व्यवहार करने चाहिए, वही देखना है हमें, करता है कि नहीं करता है उन्हीं के बारे में देखना है, ठीक है। तो लिख लेना अम्लीय गुण, पहली थी ये, दूसरी हेडिंग है भाई अम्लीय गुण, ठीक है। अब अम्लीय गुण देखना है तो एक बात समझ लेना भाई, क्या करोगे, सल्फर डाइऑक्साइड को, सल्फर डाइऑक्साइड को जल में मिलाने पर, मिलाने पर H two S O four, sorry H two S O three का निर्माण करता है, करता है। बात समझ में क्या होता है भाई, H two S O four, H two S O three का निर्माण करता है। जैसे देखो एस ओ टू है प्लस में एच टू है, ये सारी रिएक्शन मैंने पहले भी बता चुकी थी, क्या किया था भाई, पहले भी बता चुका था, ठीक है। बात समझ में आई। यदि यहाँ पर क्या होता है, एस ओ थ्री होता है, जल में मिलाते हैं तो वहाँ पर H two S O four बनता और ये क्या है एस ओ टू है, तो ये क्या बनेगा, H two S O three बनेगा। बातें समझ में, ये क्या अपना जल है, क्या सॉरी ये क्या है, अम्ल है, क्या है, अम्ल है, सल्फ्यूरस अम्ल। क्या नाम है भाई, सल्फ्यूरस अम्ल, सल्फ्यूरस अम्ल है, ठीक है। सल्फ्यूरस अम्ल है तो ये इसके बारे में जानते हो भाई, सल्फ्यूरस अम्ल अम्ल तो होता है भाई, हाइड्रोजन आयन देता है, क्या करता है, हाइड्रोजन आयन देता है। तो इसका मतलब ये अम्लीय प्रकृति का रहा होगा तभी जल से भिजा करके अम्ल का निर्माण किया होगा, ठीक है। बातें समझिए, कैसे पता करेंगे भाई, ये अम्लीय प्रकृति का रहा होगा इसीलिए इससे रासायनिक अभिक्रिया किया और अम्ल का निर्माण किया। किसका किया भाई, अम्ल का निर्माण किया। इससे यही पता चलता है, क्या करता है भाई, इससे यही पता चलता है कि ये अम्ल रहा होगा पहले से, इसके अंदर अम्लीय गुण रहा होगा पहले से, तभी ये क्या करता है भाई, रासायनिक अभिक्रिया करता है। बातें समझ में, बातें समझ गए, ठीक है। अब भाई बात करते हैं, अब उष्मीय अपघटन का देख लेते हैं, क्या करता है यह उष्मीय अपघटित होकर अपघटन कराते हैं तो उस उष्मा का अपघटन कराते हैं, उष्मा देके तो क्या कर सकता है। बातें समझ में आई? चलिए आगे बात कर लेते हैं इसके।
हेडिंग डाला ना भाई, उष्मीय अपघटन। क्या डालोगे? उष्मीय अपघटन। समझ में आ रही बात है ना भाई? क्या हो रहा है भाई, बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही होगी? ठीक है, तो उष्मीय अपघटन देखना, तो हेडिंग डालो भाई उष्मीय अपघटन, देखोगे लिखोगे क्या? उष्मीय अपघटन। तीसरा लिख लेना उष्मीय अपघटन। पढ़ाई हो रही है भाई, पढ़ाई वढ़ाई हो रही है ना, पढ़ते रहो यार, टाइम हो गया अब, ठीक है। चलिए भाई बात करते हैं, तो लिखोगे सल्फर डाइऑक्साइड का उष्मीय अपघटन कराने पर क्या होता है भाई? कराने पर क्या होता है? सल्फर ट्राइऑक्साइड, सल्फर ट्राइऑक्साइड व सल्फर में, सल्फर में अपघटित हो जाता है, अपघटित हो जाता है। बातें समझ में क्या हुआ भाई? ये आपका सल्फर डाइऑक्साइड है, इसका क्या दोगे? उष्मा दोगे। क्या दोगे? उष्मा दोगे, उष्मा दोगे। ये क्या करेगा? सल्फर डाई ट्राइऑक्साइड और क्या करेगा? सल्फर में टूट जाएगा। क्या होगा भाई? सल्फर में टूट जाएगा। ये बैलेंस कर लेना, ठीक है। इधर क्या करोगे भाई? दो से गुणा कर दिए, तीन दूनी छः, तीन से गुणा कर दिए, ठीक है। ये हो गया बैलेंस आपका। क्या हुआ भाई? बैलेंस हो गया, ठीक है। इस तरीके से बात करेंगे भाई, क्या करना है भाई, इनका क्या करना है? सल्फर डाइऑक्साइड है, इनको क्या करोगे? इनके साथ अब क्या कराओगे? उष्मा दोगे, इसको खाली गर्म करोगे। क्या करोगे? गर्म करोगे, जलाना नहीं है। बात समझ में, सिर्फ गर्म करना हमें। क्या करना भाई? गर्म करना है, ये बातें ध्यान रखना। ऐसा नहीं कि उसको फूक दें, ठीक है, फूकना नहीं उसको भाई। क्या करना भाई? इसको सिर्फ गर्म करना है। गर्म करना है, एक किसी भी गैस रखोगे, किसी भी कंटेनर में गैस रखोगे और उसको गर्म करना शुरू कर दोगे। कंटेनर गर्म होगा, फिर उसको गैस को भी गर्म करेगा, गैस गर्म होगी तो क्या करेगा भाई? सल्फर ट्राईऑक्साइड और सल्फर में उसे परिवर्तित कर देगा, ठीक है, उन्हें दो भागों में बांट देगा। उसी को अपघटन कहते हैं। अपघटन का मतलब होता है टूटना। क्या होता है? टूटना। जब कोई एक परमाणु दो, दो परमाणु में टूट जाता है उससे क्या कहते हैं भाई? अपघटन कहते हैं। बातें समझ में? इस तरीके से बात करेंगे, ठीक है, बात समझ में आई। अब तीसरा देख लेते हैं भाई, इनका ती, तीसरा देखते हैं, जो सॉरी तीसरा ही था, चौथा देख लेते हैं, क्षारों से अभिक्रिया। क्या करते हैं भाई? क्षारों से अभिक्रिया करके ये क्या बना सकते हैं, ठीक है। यदि इनको क्षार से अभिक्रिया कराया जाए तो ये क्या बनाएंगे, वही बात देखनी है हमें। क्या करनी है भाई? वही बात देखनी कि इनको क्षार से अभिक्रिया कराने पे तो क्या कर सकते हैं, ठीक है, बात समझ में आई। तो लिख लेना भाई क्षार से अभिक्रिया। क्या लिखोगे? क्षार से अभिक्रिया, ठीक है, बात समझ गए।
समझ गए? चलो भाई आ जाना, इसको मैं रफ कर रहा हूँ, ठीक है। चलो बात कर लेते हैं इनके क्षारों से अभिक्रिया। क्षार से अभिक्रिया कराएंगे तो भाई क्या करना है, इसमें दो तरीके से देखना है। क्षार से अभिक्रिया में ना दो तरीके से देखनी है, एक बार उसको सीमित मात्रा में यानी कि एक लिमिट लिमिटेशन में देना है, और एक बार उसे क्या करना है बहुत ही ज़्यादा मात्रा में दोगे तो क्या करेगा, दोनों बार थोड़े से अलग अलग रिएक्शन करता है, ठीक है। बातें समझ में? तो लिखोगे, हेडिंग डालना चाहो था क्षारों से अभिक्रिया, क्षारों से अभिक्रिया, ठीक है, बात समझ गए। क्या करना भाई, क्षार से अभिक्रिया कराना है तो पहली बात देखना भाई क्या करता है, लिख लोगे पहले तो यही लिखोगे, क्या लिखोगे, सल्फर डाइऑक्साइड क्षार से अभिक्रिया करके, क्षार से अभिक्रिया करके क्या करता है भाई, क्षार से अभिक्रिया करके सल्फाइड का निर्माण करता है। क्या करता है, सल्फाइड, सल्फाइटों का निर्माण करता है। क्या करता है भाई, धातु सल्फाइडों का निर्माण करता है। सल्फाइट बोला मैंने, सल्फेट नहीं बोला, बात को ध्यान रखना। SO4 तो निकालना भी मत, ठीक है, SO4 तो निकालना ही मत, सल्फाइट, ध्यान से नाम को पढ़ना, ध्यान से नाम पढ़ना भाई। धातु सल्फाइटों का, सल्फाइटों का निर्माण करता है। बातें समझ में आई? पहला देखना, उसमें मैं पहला दिखा रहा हूं भाई, पहला देख लो, पहला देख लो, देखना जरा पहला क्या बोला गया भाई, क्या करते हैं भाई, क्या करते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है मेरे पास, मान के चलो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, इसको क्या करते हैं SO2 देते हैं। क्या देते हैं, SO2, जो कि लिमिट मात्रा है, इसकी क्या है, लिमिट मात्रा है, एक क्या है भाई, सीमित मात्रा है, यानी कि जितना चाहिए उतना ही दिया जा रहा है। तो क्या बनाएगा, तो यहाँ पर ये बनाता है K2SO3, sulphite हो गया, पोटेशियम सल्फाइट, पोटेशियम सल्फाइट, और क्या बनाता है, जल बना लेता है। क्या बनाता है भाई, जल बनाता है। ये तो बात जानते हो, क्षार को अम्ल से अभिक्रिया कराओगे तो लवण तथा जल बनाएगा, ये बात तो जानते हो। ये भी क्षारीय है ना भाई, सॉरी ये अम्लीय है, ये क्या है, क्षार है। तो अम्लीय और क्षार से अभिक्रिया कराओगे तो लवण तथा जल बनाएगा, ये तो जानते हो। यदि हम क्या करते हैं भाई, यदि यदि SO2 आधिक्य में हो जाए, क्या हो जाए, आधिक्य, आधिक्य में हो तो, आधिक्य में होगा तो भाई क्या करेंगे, हो तो क्या करना भाई, आधिक्य में होगा तो क्या करेंगे, यही कि पोटेशियम हाइड्रोक्साइड क्या करेगा, क्या करेगा भाई, SO2 से रिएक्शन करेगा, जो कि एक्सेस में होगा, एक्सेस कह लो या फिर आधिक्य कह लो, ठीक है, बात समझ में आई। आधिक्य में है तो ये रासायनिक अब क्या कराएगा, तो यहाँ पर ये क्या करेगा, पोटेशियम हाइड्रोजन सल्फाइड बनाएगा। क्या बनाएगा, पोटेशियम हाइड्रोजन सल्फाइट बनाएगा और जल बनाएगा। क्या बनाएगा भाई, पोटेशियम हाइड्रोजन पोटेशियम सल्फाइट, इसे बोलते हैं पोटेशियम पोटेशियम सल्फाइड, सल्फाइड कहेंगे, इसे बोलेंगे पोटेशियम हाइड्रोजन सल्फाइड, ठीक है। क्या बोलेंगे? पोटेशियम हाइड्रोजन सल्फाइड बोलेंगे, ठीक है। इस तरीके से अब काम करने वाले हैं भाई, इनको ध्यान रखना है, इनको क्या करना है, ध्यान रखना है। ये बातें भाई भूल के मत भी कर देना कि कुछ भी कर दें, ठीक है, भूल के भी ऐसी गलती मत करना, ठीक है। यहाँ पर क्या है, पोटेशियम है, क्या है ये आधी की मात्रा, सीमित मात्रा है, तो क्या पोटेशियम सल्फाइड बनाएगा और आधी की मात्रा में रहेगा तो इसका क्या करेगा, हाइड्रोजन मिलेगा और पोटेशियम हाइड्रोजन सल्फाइड बनाएगा, ठीक है। बातें समझ में आई, बातें समझ में आई, क्या करना है, हाइड्रोजन पोटेशियम सल्फाइड ही बनाएगा। ये बातें को ध्यान रखना, इन बातों को ध्यान रखना। सेम एज मैं दूसरी रिएक्शन भी दिखा रहा हूँ, इनको लिख लो भाई, स्क्रीनशॉट लेना, जो भी लेना हो एवरीवन समथिंग जो भी लेना ले लेना, ठीक है, ले लेना इसको। अब मैं इसी के दूसरी रिएक्शन दिखा रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ मैं, दूसरी रिएक्शन दिखा रहा हूँ, इन्हीं के सेम एज है। मैं potassium hydroxide sorry calcium hydroxide के साथ करा रहा हूँ, क्या किसके साथ करा रहा हूँ, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ करा रहा हूँ। तो बताओगे वैसा कौन सा काम करेगा, ठीक है, तो वो क्या काम करने वाला है उन्हीं को देखना है, ठीक है। अब देखना इसी को मैं सेकेंड पार्ट दिखा रहा हूँ इसका, ठीक है। ये तो पोटेशियम हाइड्रोक्साइड होगा, अब मैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड ले रहा हूँ, ठीक है। पोटेशियम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड लेंगे तो वो क्या करेगा काम, यही देखना भाई, देखना भाई क्या करना भाई, दूसरा इसी का दूसरा पार्ट ले रहा हूँ मैं, क्या ले रहा हूँ भाई, दूसरा पार्ट ले रहा हूँ, ठीक है। यदि मैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड लगाता, क्या लगाता, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड लगाता, और इसकी क्या करता है भाई, एक सीमित मात्रा देता, क्या देता, सीमित मात्रा। तो आप जानते हो क्या बनने वाला है, आप जानते हो क्या बनने वाला है, क्या बनेगा भाई, कैल्शियम, कैल्शियम सल्फाइड बनाएगा, क्या बनाएगा, कैल्शियम सल्फाइड बनाएगा, सी ए एस ओ थ्री बनाएगा, इसे कहते हैं कैल्शियम सल्फाइड और जल बनाएगा। ये तो अंडरस्टूड बात है, लिखो या ना लिखो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, बाद में लिख दोगे तो अच्छी ही बात होगी, ठीक है। बात समझ में आई, क्या बनाएगा भाई, कैल्शियम सल्फाइड, कल क्या बनाएगा, कैल्शियम क्या बनाएगा, सल्फेट। ये अल्प जल में क्या है, अल्प विलेय है, ये क्या है, इसका नाम लिख लेना प्लस में, ये क्या है, जल में, तो लिखोगे क्या लिखोगे, कैल्शियम सल्फाइड जल में अल्प विलेय होता है, क्या होता है, अल्प विलेय होता है, तथा इसका रंग तथा इसके विलयन का रंग कैसा होता है भाई? विलयन का रंग दूधिया होता है, दूधिया होता है। बातें समझ में आई क्या होना भाई? ये दूधिया होता है। जैसे ये दूधिया होगा हम क्या करते हैं, और मात्रा में सल्फर डाइऑक्साइड प्रवाहित करते हैं। क्या करते हैं फिर हम क्या करते हैं, आधिक्य में, आधिक्य में सल्फर डाइऑक्साइड प्रवाहित करने पर, आधिक्य में सल्फर डाइऑक्साइड विलयन में प्रवाहित करने पर, प्रवाहित करने पर क्या हो जाता है भाई, विलयन में अधिक के मात्रा में इसको प्रवाहित कराओगे, इसको सल्फर डाइऑक्साइड को, ये बनने के बाद जब दूधिया हो जाता है उसके बाद की मैं बात कर रहा हूँ, पहले की नहीं। ये तो सीमित मात्रा है तो ऐसे काम करेगा, लेकिन उसके बाद हम बता रहे हैं कि क्या करने वाला, उसका जो विलयन बनेगा उसके बाद क्या हो रहा है उन्हीं को देखना है भाई। तो यहाँ पर क्या बना है, कैल्शियम सल्फाइड बना है। कैल्शियम सल्फाइड जल में क्या होता है, अल्प विलय या फिर अविलय कह सकते हो, ठीक है, अल्प विलय या अविलय कह सकते हो। ये क्या करेगा भाई, क्या होता है, होता है तथा इसके विलयन का रंग क्या होता है, दूधिया होता है। जैसे इसका रंग दूधिया होगा, क्या करोगे, आधिक मात्रा में सल्फर डाइऑक्साइड मिलाओगे तो वो क्या करता है, सल्फर डाइऑक्साइड क्या करता है, इसके साथ रिएक्शन करता है, इनके विलयन के साथ रिएक्शन करता है और क्या बना लेता है भाई, कैल्शियम हाइड्रोजन सल्फाइड बना लेता है। क्या बताया, कैल्शियम हाइड्रोजन सल्फाइड जो कि जल में विलय होता है, जो जल में विलय होता है और उसका रंग जो होता है, उसके विलयन का रंग होता है वो दूधिया रंग समाप्त हो जाता है, उसका विलयन के दूधिया रंग को समाप्त कर देता है। यही बात करनी भाई, यही बातों को हमें करनी है। बातें समझ में आई, बातें समझ में आई। अब देखना तो क्या लिखोगे, अधिक विलयन में, विलयन में प्रवाहित किया जा रहा है ना कि इसमें, किसमें प्रवाहित किया जा रहा है, इसके विलयन में प्रवाहित किया जा रहा है। क्या किया जा रहा है, SO2 को प्रवाहित करने पर विलयन के रंग को, विलयन के दुधिया रंग को, दुधिया रंग को क्या करता है भाई, समाप्त कर देता है, समाप्त कर देता है। ठीक है, क्या करता है, दुधिया रंग को समाप्त कर देता है तथा calcium hydrogen sulphide, calcium hydrogen sulphide का निर्माण करता है। ठीक है, बात समझ में आई, बातें समझ गए हो, ठीक है, बात समझ गए हो आप, ठीक है, बात समझ में आई, बातें समझ में आई। हाँ, एक बात याद रखना, शायद मैंने एक चीज़ लिख दिया हुआ था, ध्यान रखना इस बात को। मैंने एक रिएक्शन दिखाया हुआ था आपको कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ क्या कराया था मैंने, SO2 का कराया था आधिक में, देख लेना, लिख लेना इसको, सही कर लेना, ठीक है। अधिक में कराया था तो मैंने ये बनाया था K two H S O three, ये बनाया होगा यदि, तो ये गलत है, इसको थोड़ा सा फॉर्मूला सही लिख देना, के एच एस ओ थ्री, ये फॉर्मूला लिख लेना, ये फॉर्मूला होगा, ठीक है। बात को ध्यान रखना, बातें को ध्यान रखना भाई, पीछे थोड़ा सा देख लेना, अपने पीछे जाके देख लेना। यदि मैंने इसको लिखा है तो गलत है, ये फार्मूला गलत है, इसका यहाँ पे टू हटा देंगे, सही है। यदि मैंने ये लिखा हुआ है तो बातें सही है, बातें सही है, बातें समझ में आई। रिएक्शन सेम है, रिएक्शन सही है, बस इसको थोड़ा सा फार्मूले को देख लेना कि क्या है इसमें, ठीक है। हो सकता है मिसप्रिंट वो होगा, लिखने में टू हो गया, मुझे लग रहा था कि मैंने शायद लिख दिया वहाँ पे, इसलिए मैं बता रहा हूँ। यदि लिख दिया हूँ तो कोई दिक्कत नहीं, क्या करना भाई आप बना लेना इसको, इसको सही कर देना। यदि ये ऐसा लिखा हुआ है तो कोई बात नहीं, पहले से बात सही है, ठीक है। बातें समझ में कर लेना इसको। अब भाई बात करते हैं, अब क्या करना भाई, इसी में क्या करना है। अब ये आपके पास विलयन कौन सा बचा, विलयन ये बचा, विलयन क्या बचा भाई, दिख रहा है, हाँ ठीक है। ये देखना क्या विलयन बचा है, एस ओ थ्री, क्या है S O three, C A S O three, इसे बोलते हैं कैल्शियम, क्या बोलते हैं, कैल्शियम सल्फाइड, क्या बोलते हैं, कैल्शियम सल्फाइड बोलते हैं, ठीक है, सल्फाइड ट, ठीक है, कैल्शियम सल्फाइड है। तो आपके पास कैल्शियम सल्फाइड था और जल था, ये था विलयन में। आपने क्या डाला भाई, एस ओ टू और ज़्यादा मात्रा में डाला, क्या डाला, एस ओ टू और ज़्यादा मात्रा में डालोगे तो ये क्या करेगा, कैल्शियम हाइड्रोजन सल्फाइड का निर्माण करेगा, कैल्शियम हाइड्रोजन सल्फाइड का निर्माण करेगा। ये बातें हो जाती है। और इसके जो रंग होता है ये जल में विलय होता है, क्या होता है, जल में विलय होता है, जल में विलय, ठीक है। बातें समय इस तरीके से। और दूधिया रंग भी क्या हो जाता है इसका, समाप्त हो जाए, दूधिया रंग भी क्या हो जाता है भाई इसका, समाप्त हो जाता है। इस तरीके से हम करेंगे भाई इनका रिएक्शन, क्या कराएंगे इनका रिएक्शन। ये भाई अपने तरफ से ऐसे ऐसे काम करते हैं जो मज़ेदार होते हैं इनका, ठीक है। बातें समझ में, इनकी दो तरीके से रिएक्शन होती है, दोनों तरीके से, ठीक है। पहली बात वो हाइड्रोजन सर यदि कम मात्रा में मिलाओगे या सीमित मात्रा में मिलाओगे तो वो क्या बनाएंगे, कैल्शियम या पोटेशियम जो भी धातु रहेगा धातु का सल्फाइट बनाएंगे। क्या बनाएंगे, धातु का सल्फाइड बनाएंगे। और उसके बाद यदि आपने उसकी मात्रा बढ़ाया तो क्या बना लेगा भाई, वो तुरंत क्या बनाएगा, हाइड्रोजन सल्फाइड बना लेगा। क्या बनाएगा, हाइड्रोजन सल्फाइड बनाएगा। अब हमें बात करनी है भाई, अब हमें बात करनी है इनके आगे की रिएक्शन जो देखनी है, हम इनको देखना है हाइड्रोजनों से अभिक्रिया करके ये क्या बनाते हैं। जो हाइड्रोजन सल्फाइड सॉरी ये कैल्शियम क्या कहते हैं अपना आपका सल्फर डाइऑक्साइड है, ये हाइड्रोजन से अभिक्रिया करके क्या बनाते हैं, क्या बना सकते हैं या क्या बनाते हैं, उन्हीं के बारे में देखना। तो मैं इसको भाई जो रफ वो करना है कर लेना, इसको स्क्रीनशॉट ले लेना। अब हमें क्या करेंगे भाई, इसके इसको करेंगे रफ, ठीक है। अब करने वाले इसको रफ। अब हमें देखना है हाइड्रोजन के साथ अभिक्रिया, तो हेडिंग डाल लेना भाई, पांचवी हेडिंग डाल लेना, हाइड्रोजन के साथ अभिक्रिया।
ठीक है, बात समझ में आई। चलो भाई बात करते हैं, अब आगे की बातें करते हैं हैलोजन के साथ। तो हैलोजन के साथ ये जब अभिक्रिया करता है ना तो सल्फ्यूरी अम्ल बनाता है। क्या बनाता है? सल्फ्यूरी हाइलाइड बनाता है। कोई भी हाइलाइड हो, जैसे क्लोरीन होगा तो क्या बनाएगा? सल्फ्यूरी क्लोराइड बनाएगा। यदि वो क्या होगा भाई, फ्लोरीन होगा तो सल्फ्यूरी फ्लोराइड बनाएगा। यदि वो ब्रोमीन होगा तो सल्फ्यूरी ब्रोमाइड बनाएगा। इस तरीके से अभिक्रिया करते हैं। क्या करते हैं भाई? इस तरीके से अभिक्रिया करते हैं। सल्फ्यूरल या सल्फ्यूरी क्या कहते हैं भाई, उसे हाइलाइट बोलते हैं। ठीक है, सल्फ्यूरिल, सल्फ्यूरिल हाइलाइड का निर्माण करता है। ठीक है, तो लिखोगे हेडिंग डालना पांचवा, हैलोजन के साथ अभिक्रिया। तो लिखोगे भाई सल्फर डाइऑक्साइड हैलोजनों के साथ अभिक्रिया करके के साथ अभिक्रिया करके सल्फ्यूरी सल्फ्यूरिल क्या बनाता है भाई, सल्फ्यूरिल हाइलाइड बनाता है। क्या करता है, हाइलाइट बनाता है। जैसे मैं जनरल केस लिखूं, जनरल केस लिखूं SO2 क्या बनाता है भाई, किसी भी हैलोजन से अभिक्रिया करेगा, X2 से अभिक्रिया करेगा तो क्या बनाएगा भाई, हाइलाइट का निर्माण करेगा। क्या करेगा, हाइलाइट का निर्माण करेगा। कैसे देखो, जैसे देखो क्या करेगा, SO2 F2, इसे कहते हैं सल्फ्यूरल फ्यूरी सल्फ्यूरिल हैलाइड। ठीक है, अब देखो यहाँ पर X क्या हो सकता है भाई, सॉरी X होगा यहाँ पर, फ्लोरीन मैंने लिख दिया X2। ठीक है, यहाँ पर X क्या हो सकता है, X क्या हो सकता है आपका, X क्या हो सकता है भाई, X2, X2 क्या हो सकता है, F2 हो सकता है, Cl2 हो सकता है, और क्या हो सकता है भाई, Br2 हो सकता है, ETC। ठीक है, बात समझ में। इस तरीके से ये अब क्या कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, इनके साथ अभिक्रिया कर सकते हैं। इनके साथ ये अभिक्रिया ETC नहीं, आयोडीन के साथ नहीं होती है, ठीक है, बस इन्हीं के साथ होती है। अब ये हो सकते हैं, तो जैसे मैं उदाहरण लिखूं, उदाहरण तो क्या लिखोगे भाई, क्या लिखोगे, SO2 है, SO2 है, आपने क्या मिलाया, फ्लोरीन मिलाया, तो क्या बन जाएगा भाई, SO2, SO2 F2, इसे बोलते हैं सल्फ्यूरल, सल्फ्यूरिल क्या बोलते हैं, फ्लोराइड बोल देंगे, फ्लोराइड, ठीक है। उसी तरीके से क्या होगा भाई, SO2 है, Cl2 है, सूर्य की किरण में होती है, सूर्य की किरण में होती है। बातें समझ में, इसे कहते हैं सूर्य की किरण। क्या कहते हैं भाई, इसे एच न्यू, इसे एच न्यू होता है, और एच न्यू जहाँ पे लिखा जाए इसका मतलब सूर्य की किरणों की उपस्थिति में, यानी सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में ही रिएक्शन कराया जा रहा है, ठीक है। बातें समझ में आई। तो क्या बन जाएगा भाई, S O two C L two बन जाएगा। क्या बनेगा, S O two C L two बन जाएगा। इसे बोलते हैं क्या, सल्फ्यूरिल क्लोराइड बोलेंगे। क्या बोलेंगे, सल्फ्यूरिल क्लोराइड बनेंगे। यदि ब्रोमीन से करेगा तो सल्फ्यूरिल ब्रोमाइड बनेगा। बातें समझ में, इस तरीके से रिएक्शन इनकी होने वाली है, इस तरीके से इनकी रिएक्शन होने वाली है कि ये सल्फ्यूरल हैलाइड बनाएंगे, सल्फ्यूरिल हैलाइड बनाएंगे। बात समझ गए, बातें समझ गए, ठीक है। अब हमें नेक्स्ट जो देखना है, हमें देखना है ऑक्सीजन से अभिक्रिया। क्या देखना है भाई, ऑक्सीजन से अभिक्रिया देखना है, ठीक है। अब हमें ऑक्सीजन से अभिक्रिया कराओगे तो ये ऑक्सीजन से नॉर्मली क्या करते हैं, ये ऑक्सीजन से अभिक्रिया करते नहीं है। क्या करते हैं भाई, नॉर्मली ये ऑक्सीजन से अभिक्रिया नहीं करते हैं। ये बातें आप अच्छे से जानते हो। क्या करते हो भाई, अच्छे से जानते हो, क्योंकि ये सल्फर डाइऑक्साइड हमारे वायुमंडल में भी प्राप्त होते हैं, ऑक्सीजन से आसानी से अभिक्रिया नहीं करते, ये तो सब सभी जानते हैं, नहीं तो करते तो कुछ और बना के रहते हैं। लेकिन हम कहते हैं ना भाई, हमारे वायुमंडल में क्या होता है, SO2 भी पाया जाता है। SO2 यदि रिएक्शन करता तो यहाँ पर ऑक्सीजन ढेर सारी मात्रा में रिएक्शन कर जाता अब तक, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं करता, नॉर्मली वो नहीं करता। किसी उत्प्रेरक की उपस्थिति में लेके जाओगे तो वो जरूर करेगा। क्या करेगा भाई, जरूर करेगा, ठीक है। क्या करेगा, ऐसा तो है नहीं कि बिल्कुल नहीं करेगा, करेगा, लेकिन कब, जब किसी ऐसे उत्प्रेरक के साथ लेके जाओगे जिससे वो रासायनिक अभिक्रिया कर सके, ठीक है। तो लिखना भाई, क्या करना है, लिखोगे ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया, छह नंबर ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया। तो भाई उत्प्रेरक की उपस्थिति में लिखोगे सल्फर डाइऑक्साइड उत्प्रेरक, उत्प्रेरक V2O5 vanadium pentoxide. क्या भाई, वेनेडियम पेंटाऑक्साइड है, ठीक है। इसके उपस्थिति में, उत्प्रेरक की उपस्थिति में, उपस्थिति में ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके, ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके क्या करता है भाई, ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके क्या बनाएगा, क्या बनाता है, ल, क्या बनाएगा भाई आपका, क्या बनाएगा, बस ये क्या होता है, इसका अपचयन हो जाता है। क्या हो जाता है, अपचयन हो जाएगा। अपचयन होने का मतलब क्या भाई, इसका ऑक्सीजन जुड़ जाएगा और सल्फर ट्राई ऑक्साइड बना लेगा। क्या बनाएगा, सल्फर ट्राई ऑक्साइड का निर्माण करता है।
ठीक है, बात समझ में आई क्या भाई? SO2 है, ये क्या करता है, V2O5 होगा, V2O5 होगा। इसके साथ रासायनिक अभिक्रिया करेगा और क्या बनाएगा भाई, SO3 बना लेगा। क्या बनाएगा, SO3 बना लेगा। ये बातें होती है भाई, क्या होती है, ये बातें होती है इनके अंदर, यानी कि ये सल्फर डाइऑक्साइड होगा, सॉरी ऑक्सीजन तो देना ही है, SO2 है प्लस में O2 है, ठीक है। इसके साथ रासायनिक अभिक्रिया करेगा, वैनेडियम पेंटाऑक्साइड के साथ उत्प्रेरक की उपस्थिति में काम करेगा और क्या बनाएगा, सल्फर ट्राई ऑक्साइड बना लेगा। क्या बनाएगा भाई, सल्फर ट्राई ऑक्साइड बना लेगा। अब नेक्स्ट हमें जो देखना है, नेक्स्ट देखना है, एक बात समझते हो, ये अभिक्रिया जो होती है ना वो बहुत धीरे धीरे होती है। क्या होती है भाई, धीरे धीरे होती है। ये अभिक्रिया धीरे धीरे क्यों होती है जानते हो? ये रासायनिक अभिक्रिया ना उत्प्रेरक लगाने, पहले उत्प्रेरक ना लगाओ तो बिल्कुल नहीं होती है, उत्प्रेरक ना लगाओ तो बिल्कुल नहीं होती है, या फिर इतनी मंद होती है जिसे हमें पता ही नहीं चलता। क्या होता है भाई, पता ही नहीं चलता है, इसलिए एटमॉस्फेयर में ये सल्फर डाइऑक्साइड रह पाते हैं, ठीक है। लेकिन और लेकिन क्या होता है भाई, उत्प्रेरक लगा दो कि ये फिर फिर भी थोड़ी सी तेज होंगी, लेकिन फिर भी मंद अभिक्रिया कहलाएंगी। क्या कहलाएंगी, मंद अभिक्रिया कहलाएंगी। जब उससे पहले वो अति मंद होती है, उत्प्रेरक लगाने के बाद वो मंद अभिक्रिया हो जाती है, यानी धीरे धीरे वो क्या बनाएंगे, सल्फर ट्राई ऑक्साइड बना लेंगे। क्या करेंगे भाई, सल्फर ट्राई ऑक्साइड बना लेंगे। इस तरीके से बात करने वाले हैं इनकी, ठीक है। अब जो नेक्स्ट हमें देखना है वो कार, आ, कार्बोनेट के लवण के साथ करना है। भाई कार्बोनेट लवण के साथ करोगे तो क्या बनाएगा, तो वो क्या करता है, लवण का ही निर्माण करेगा, लेकिन वो लवण चेंज हो जाता है। किसका लवण हो जाता है, पहले वो कार्बोनेट का लवण होता है, बाद में वो सल्फर डाइऑक्साइड से करता है तो वो सल्फाइड का लवण बन जाता है। किसका बनता है भाई, सल्फाइड का लवण बन जाता है, ठीक है। सल्फाइड का लवण बनेगा और कार्बन डाइऑक्साइड गैस बाहर कर देगी, ठीक है। कार्बोनेट को जानते हो, गर्म करते हो तो कार्बन क्या करता है, ये कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर करता है। तो लिख लेना भाई, सातवां लिखना, कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया, कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया, ठीक है। डाल देना भाई कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया, या फिर कार्बोनेट लवणों के साथ कर लो, कार्बोनेट लवणों के साथ, सातवां है ये, ठीक है। तो क्या करो भाई, कार्बोनेट के लवण के साथ क्या करके ये क्या बनाता है, हमेशा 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 क्या बनाता है भाई, ये लवण बनाता है, लेकिन ये लवण चेंज हो जाता है। क्या होता है, किसी और का लवण बनता है, ठीक है। बात ध्यान रखना, इस बात को ध्यान रखना, लवण का ही निर्माण होगा लेकिन वो लवण थोड़े से चेंज हो जाते हैं, किसी और के होंगे। तो क्या लिखोगे भाई, कार्बोनेट के लवण कार्बोनेट के लवण सल्फर डाइऑक्साइड से अभिक्रिया अभिक्रिया करके क्या करते हैं भाई, इनसे अभिक्रिया करते हैं तो क्या करते हैं, वो लवण का निर्माण करते हैं। क्या करते हैं, सल्फाइट लवण का निर्माण करते हैं, सल्फाइट लवण का निर्माण करते हैं, वह कार्बन डाइऑक्साइड गैस मुक्त करते हैं। क्या करते हैं भाई, कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस होती है ना, इनके अंदर से बाहर निकलना शुरू हो जाती है। क्या होती है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस क्या होती है भाई, बाहर निकलना शुरू हो जाती है। कैसे देखो, जैसे मैं कहूँ सोडियम कार्बोनेट था मेरे पास, क्या था, सोडियम कार्बोनेट था, ठीक है, सोडियम कार्बोनेट हो गया, ये सोडियम कार्बोनेट है। मान के चलो मेरे पास सोडियम कार्बोनेट था, इसके अंदर मैंने क्या लगाया भाई, एस ओ टू लगाया। क्या लगाया, एस ओ टी टू लगाया और गैस प्रवाहित किया, तो ये क्या करेगा भाई, सोडियम का ही लवण बनेगा, वो गैस किसका होगा, सल्फाइट का होगा। किसका होगा भाई, सल्फाइट का होगा। तो N A two S O three बन जाएगा। अब ये बना, इसके लवण के साथ चला गया तो ये कार्बन, इसका क्या होगा, कार्बोनेट क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में बाहर हो जाएगा गैस के रूप में। आप जानते हो भाई कार्बोनेट को कभी भी गर्म करते हो हमेशा क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड अपने अंदर से बाहर निकालता है। ये बात तो जानते ही हो। बातें समझ में, इस तरीके से काम करेंगे, ये क्या करेंगे, इस तरीके से काम करेंगे। जैसे मेरे पास क्या आता है भाई, कैल्शियम कार्बोनेट होता है, इसके अंदर यदि मैं क्या डालता भाई, एस ओ टू डालता, क्या डालता भाई, एस ओ टू डालता, तो क्या होता भाई, अब जरा बताना, तो जरा बताना आप लोग कमेंट करके भाई क्या क्या बनने वाले हैं, फटाफट फटाफट क्या करो भाई, फटाफट आप लोग क्या करो, कमेंट करो। वेट कर रहा हूँ मैं, वेट कर रहा हूँ आपका, ठीक है, वेट कर रहा हूँ भाई, ठीक है। बना भाई बना, फटाक से बना, क्या बनेगा भाई, आप जानते हो क्या बनेगा, कैल्शियम सल्फेट बनेगा, क्या सॉरी सल्फाइट बनेगा, क्या बनेगा, कैल्शियम सल्फाइट प्लस में कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल गया, ठीक है, बात समझ गए। इस तरीके से बात करने वाले हैं इनकी, समझ गए, समझ गए हो, ठीक है, समझदार व्यक्ति हो आप लोग, ठीक है। अब हमें बात करनी भाई इनके ऑक्सीकारक गुण देखने, ऑक्सीकारक और अपचायक गुण दोनों साथ में देखने, ठीक है। तो पहले हम देखेंगे ऑक्सीकारक गुण, उसके बाद हम बात करेंगे इनके अपचायक गुण के, यानी कि ये ऑक्सीकारक के भी काम कर सकते हैं और क्या कर सकते हैं भाई, अपचायक का काम भी कर सकते हैं, दोनों काम करते हैं। ऑक्सीकारक का भी, ये सभी क्या होते हैं, दोनों काम करते हैं, ऑक्सीकारक का भी काम करते हैं और अपचायक का भी काम करते हैं। इस तरीके से उनकी बात करने वाले हैं, ठीक है। अब भाई बात करेंगे, जब हमें बात करना ही है तो क्या करना भाई, इनके ऑक्सीकारक को समझना भी जरूरी है।
और अपचायक गुण को भी समझना जरूरी है। बार बार मैं कह रहा हूँ इसको, इस बात को मैं बार बार कह रहा हूँ, ऑक्सीकारक अपचायक गुण जब तक उसका मतलब ना समझते रहोगे ना, जब तक उसका डिफिनेशन ना आता रहेगा ना तुम्हें, तब तक भाई आप लोग ना कर सकते, कर नहीं सकते, उसको उसको दिखा नहीं सकते वो काम कैसे करेगा, ठीक है। ऑक्सीकारक होने का मतलब क्या है, खुद को ऑक्सीकृत करेगा और दूसरों को क्या करेगा, अपचयित करेगा। और अपचायक गुण होने का मतलब यही है, क्या करता है भाई, दूसरों को अपचयन कराता है, खुद को ऑक्सीकृत करता है, उसे क्या कहते हैं, अपचायक गुण। और ऑक्सीकारक गुण होता है मतलब कि वो खुद दूसरों को क्या करेगा, ऑक्सीकृत करेगा और खुद को अपचयन कराएगा, ठीक है। बातें समझ में। तो अपचयन कराएगा तो भाई पहले यदि ऑक्सीकारक गुण देख रहे हो, अपचयन कराएगा तो क्या करेगा भाई, आपका अपना खुद का अपचयन करने का मतलब क्या है, ऑक्सीजन बाहर निकालना, तो कहीं ना कहीं से इसके अंदर से ऑक्सीजन निकलेगा। तो वही बात करनी भाई, वही बातें करनी है कि ऑक्सीजन निकाल निकाल के देखने भाई क्या क्या करेगा काम, ठीक है। तो किस तरीके से काम करेगा उन्हीं के बारे में देखना है, क्या करना है, उन्हीं के बारे में देखना है, ठीक है। चलो भाई आते हैं, इनको मैं रफ कर देता हूँ भाई, इनको मैं क्या करता हूँ, रफ कर देता हूँ, ठीक है। चलो पहला लिख लेना ऑक्सीकारक गुण, इसमें आठवां लिख लेना ऑक्सीकारक गुण, लिख लेना भाई ऑक्सीकारक गुण। आठवीं पॉइंट है ऑक्सीकारक गुण। अब क्या करता है भाई, ये किसी भी पदार्थ को क्या करता है, ऑक्सीकारक गुण करने का मतलब सल्फर डाइऑक्साइड किसी भी पदार्थ को ऑक्सीकृत कर देता है। क्या करता है, किसी दूसरे पदार्थ को ऑक्सीकृत करता है। तो लिख लेना इसमें क्या करता है, क्या लिखोगे, सल्फर डाइऑक्साइड क्या करता है, किसी दूसरे पदार्थ को, किसी दूसरे पदार्थ को ऑक्सीकृत करता है, ऑक्सीकृत करता है तथा तथा खुद अपचयित हो जाता है, खुद अपचयित हो जाता है। क्या करना भाई, खुद अपचयित हो जाता है। जैसे मैं कहूँ Mg मेरे पास है, मैग्नीशियम था और मेरे पास था सल्फर डाइऑक्साइड था, ठीक है। मेरे पास मैग्नीशियम धातु थी और मेरे पास सल्फर डाइऑक्साइड गैस था, ठीक है। मैंने इनके साथ रिएक्शन कराया, इनके साथ क्या किया भाई, रिएक्शन कराया, तो क्या करेगा, ये क्या करने वाले हैं, देखो क्या बनाएगा, ये मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाएगा। क्या बनाएगा, मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाएगा और मैग्नीशियम सल्फाइड बनाएगा। क्या बनाएगा भाई, मैग्नीशियम सल्फाइड बनाएगा, ये बातें पक्की है, ठीक है। क्या बनाएंगे, इसके मैग्नीशियम के दो लवण बनाएंगे, एक सल्फाइड का बनाएगा और एक ऑक्साइड का बनाएगा, ठीक है। दो पदार्थ बनाएंगे, दो यौगिक बनाएंगे, एक सल्फाइड का और एक ऑक्साइड का बनाएगा, ठीक है। अब देखना इसके पास देखना ऑक्सीजन कोई है, कोई ऑक्सीजन है नहीं है। यहाँ पर क्या एक ऑक्सीजन है, इसका मतलब इसका क्या हुआ भाई, इसका क्या हुआ, ऑक्सीकरण हुआ। क्या हुआ, ऑक्सीकरण हुआ, यानी कि यह पदार्थ ऑक्सीकृत हो गया। देखो वही बात बोला है ना, किसी दूसरे पदार्थ को क्या करता है, ऑक्सीकृत करता है, हो गया कि नहीं मैग्नीशियम ऑक्सीकृत, ठीक है। यानी ये बातें सही कर रहा है काम। यानी अब दूसरी बात देखनी, खुद को अपचयित करेगा, खुद को अपचयित करेगा। देखो खुद को अपचयित किया कि नहीं। इसके बाद कितने ऑक्सीजन थे, दो ऑक्सीजन। अब इधर कितने गए, कितने ऑक्सीजन बचे, एक भी ऑक्सीजन नहीं, यानी कि इसका मतलब क्या हुआ भाई, इसका अपचयन हो गया। क्या हुआ भाई, इसका अपचयन, यानी खुद को अपचयित कर लिया, तो इसको बोलते हैं भाई, यानी कि ये ऑक्सीकारक का काम कर रहा है। क्या कर रहा है भाई, ऑक्सीकारक का काम कर रहा है। इस तरीके से कहोगे, इस तरीके से इनके रिएक्शन कराओगे। बात ये समझ गए, बात समझ गए हो, ठीक है, आप समझदार व्यक्ति हो, ठीक हो, बात समझ में। ऐसी तरीके से मैं क्या करूँ भाई, आयरन मेरे पास हो जाए, आयरन हो गया। अब आयरन में क्या करूँ, इसको डुबा दूँ भाई, इसको क्या करूँ, आयरन इसके अंदर डालूँ तो क्या करेगा ये, आयरन ऑक्साइड बनाएगा। क्या बनाएगा, फेरस ऑक्साइड बनाएगा, और उसके साथ क्या बनाएगा, फेरस सल्फेट, सल्फाइड बनाएगा। क्या बनाएगा, फेरस सल्फाइड, इसे बोलते हैं फेरस ऑक्साइड, फेरस ऑक्साइड, इसे बोलते हैं फेरस सल्फाइड। सल्फाइड ड है ये, ड ड एस माइनस होता है तो उसे ड कहते हैं। यहाँ बात समझ, वही सेम कहानी, सेम ऊपर वाली ही कहानी चल रही है। क्या चल रही है भाई, ऊपर वाली कहानी ही चल रही है। इस तरीके से इनकी बात कर देंगे, ठीक है। इस तरीके से ये काम करते हैं, ठीक है, काम करते हैं भाई। जैसे मैं कहूँ क्या, आप इसी के अंदर क्या डाल दो, सल्फर डाइऑक्साइड है, सल्फर डाइऑक्साइड इसी के अंदर आप क्या डाल दो भाई, हाइड्रोजन गैस डाल दो। क्या करो, हाइड्रोजन गैस डाल दो, ठीक है। मैं ऊपर वाले को रफ कर रहा हूँ, फिर लिख रहा हूँ, ठीक है। ऊपर वाले को मैं रफ कर दे रहा हूँ, फिर लिख रहा हूँ, ठीक है। अब देखना भाई, देखना आपको क्या करना भाई, देखो इसी के अंदर मैं क्या डाल देता हूँ भाई, इसी के अंदर मैं डाल देता हूँ हाइड्रोजन गैस। क्या डालता हूँ भाई, हाइड्रोजन गैस डालता हूँ। देखना सल्फर डाइऑक्साइड था, इसके अंदर मैं हाइड्रोजन डाल दिया, तो ये वही सही काम, वही काम खुद को क्या करेगा, क्या खुद को करेगा, क्या अपचयन कराएगा, दूसरे को ऑक्सीकृत, ऑक्सीकृत कराने के बाद इसको आया क्या देगा, ऑक्सीजन देगा, ऑक्सीजन देगा, क्या बनाएगा, ये जल बना लेगा। क्या करता है भाई, हाइड्रोजन को ऑक्सीजन मिलता है तो क्या करता है वो, पानी पानी हो जाता है, ठीक है। क्या होता है भाई, पानी पानी हो जाता है। वो तो बातें समझते ही हो आप, ठीक है, पानी पानी समझते हो, ठीक है। और इसका क्या निकला भाई, इसका निकल जाएगा ऑक्सीजन, ऑक्सीजन निकल जाएगा तो क्या होगा भाई, बेचारा अकेले बैठ जाएगा, अकेला हो जाएगा। क्या करेगा, अकेला अपना ऑक्सीजन दे के उसको पानी पानी करेगा और खुद को अकेला करेगा, ठीक है। दूसरों को पानी पानी करने के लिए वो खुद को अकेला कर लेता है, ठीक है। बात समझ में आई, इस तरीके से वो अकेला खुद को करेगा, इस तरीके से वो बात करेंगे, ठीक है। इस तरीके से ये काम कर लेते हैं, ठीक है।
बात समझ में आई? इसी तरीके से मैं बात कर सकता हूँ। यहाँ पर देखना क्या हुआ, वही सेम कहानी, सेम कहानी। यहाँ पर ऑक्सीजन थे नहीं थे, यहाँ पर ऑक्सीजन हो गए, इसका मतलब क्या हुआ भाई, ऑक्सीकरण हो गया। यहाँ पर ऑक्सीजन है, बिल्कुल है, यहाँ पर ऑक्सीजन है, नहीं हुआ, इसका मतलब यहाँ पर क्या हुआ भाई, अपचयन हुआ। यानी कि क्या पर क्या कहते हैं भाई, ऑक्सीकारक किसे कहते हैं, जो क्या करे दूसरों को अपचयित करे, सॉरी दूसरों को ऑक्सीकृत करे या दूसरों को ऑक्सीकरण कराए और खुद का क्या कराए, अपचयित कराए या खुद को क्या कराए वो अपचयन कराए, उसे क्या कहते हैं भाई, आप ऑक्सीकारक कहते हैं। क्या कहते हैं, ऑक्सीकारक। वही तो काम देख रहे हैं हम, वही तो काम देख रहे हैं। तो बातें सही है, बिल्कुल मेरी सही है, बातें समझ गए भाई, बिल्कुल बातें मेरी क्या है, सही है, सही है बिल्कुल भाई, सही है बिल्कुल। अब देख लेना, अब देख लेना, यदि मैं बात करूं अपचायक गुण की, नाइन्थ पॉइंट देख लेना, इसके अपचायक गुण की मैं बात करता हूं। अपचायक गुण करेगा भाई तो जानते ही हो, जानते ही हो क्या करेगा भाई, ये क्या करने वाले हैं आप तो जानते ही हो। ये क्या करेंगे, अपचय ऑक्सी अपचयन, ये क्या कहते हैं, यदि ये अपचायक का काम करेगा, किसका काम करेगा, अपचायक का, तो इसका मतलब है किसी दूसरे का अपचयन कराएगा और खुद को ऑक्सीकृत करेगा। खुद को ऑक्सीकृत करने का मतलब समझते हो, ऑक्सीजन को बढ़ाएगा। क्या करेगा भाई, ऑक्सीजन को बढ़ाएगा। तो ऑक्सीजन बढ़ा के वो कुछ भी कर सकता है अपने अंदर, क्या कर सकता है, ऑक्सीजन बढ़ा के हो सकता है वो अम्ल बनाए, या फिर हो सकता है वो क्या बनाए आपका अपने साथ क्या बनाए, सल्फर ट्राईऑक्साइड भी बना सकता है। बातें समझ में, इस तरीके से वो काम कर लेगा। चलिए भाई बात करते हैं, अब हम बात करने वाले हैं इनके अपचायक गुण की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे, अपचायक गुण की, ठीक है। तो लिख लेना, नाइन्थ पॉइंट था ना, जो भी पॉइंट रहा होगा, ठीक है, नाइन्थ I think, ठीक है। तो लिखोगे अपचायक गुण। अपचायक गुण देखना भाई, तो एक बात समझना, अपचायक कहने का मतलब एक बात तो आप जानते हो क्या होना चाहिए भाई, जो पदार्थ अपचायक का काम करेगा, जो पदार्थ अपचायक का काम करेगा उसके अंदर से ऑक्सीजन जुड़ेगा, यानी वो खुद का अपचयन कराएगा, सॉरी खुद का खुद का ऑक्सीकरण कराएगा, खुद का जो होगा वो उल्टा काम कराएगा। अपचयन है तो दूसरे का कराएगा, अपचायक से अपचयन होता है ना, तो इसका मतलब वो दूसरे के लिए काम करते हैं, वो वो शब्द दूसरे के लिए, यानी दूसरे का अपचयन कराएगा और खुद का ऑक्सीकृत कराएगा, उसे अपचायक गुण कहते हैं। यदि ये एस ओ फोर होता है ना, सॉरी एस ओ टू होता है ना, वो एस ओ टू होता है, वो अपचायक की तरह भी काम कर सकता है। कैसे करेगा भाई, देखना, जैसे ही आप क्या करते हो इसे जल में डालते हो, ये क्या करता है, जल के साथ अब क्या करके क्या करता है, एच टू एस ओ फोर बना लेगा। क्या बनाएगा, एच टू एस ओ फोर या एच टू एस ओ थ्री बनाएगा, ये सारी चीज़ें बना लेता है। इसका मतलब ये क्या हुआ भाई, अपने अंदर ऑक्सीजन क्या कर रहा है, ऐड कर रहा है। क्या कर रहा है, ऐड कर रहा है। इसका मतलब खुद को ऑक्सीकृत कर रहा है, दूसरों को अपचयित, यानी आप ये ऑक्सीजन आएगा कहाँ से, किसी दूसरे से आएगा, किसी दूसरे से निकल के आएगा। बातें समझ में, वही काम करानी भाई, वही काम कराने हैं, ठीक है, वही काम कराने भाई। देखना क्या करना भाई, आप क्या करोगे, लिखोगे एस ओ टू जल के साथ ऑक्सीकृत होकर जल के साथ ऑक्सी ऑक्सीकृत ऑक्सीकृत होकर क्या बना लेता है भाई, ऑक्सीकृत होकर क्या बनाता है, H2SO4 होगा, ठीक है। अभी तक आपने देखा होगा कि जल में SO2 को डालने पर SO3 ही निकलता है, सॉरी H2SO3 ही निकलता था, लेकिन H2SO4 है, उसका रीजन मैं बताऊंगा क्यों निकलता है, ठीक है। अब देखना क्या हुआ, H2SO4 का निर्माण करता है तथा साथ में साथ में नवजात नवजात हाइड्रोजन नवजात हाइड्रोजन का भी निर्माण करता है, ठीक है। इनका भी नवजात हाइड्रोजन भी निकलते जाते हैं साथ में। देखना कैसे निकलेंगे, देखना भाई रिएक्शन समझना क्या होता है। SO2 होता है, इसको क्या करोगे, जल में डालोगे, क्या करोगे, जल में डालोगे। जल बहुत ज़्यादा मात्रा में होगा भाई, जब जब ज़्यादा मात्रा में होगा तो H2SO4 निकालेगा और सल्फ्यूरिक अम्ल निकालेगा। यदि आपका क्या होगा भाई, ये बहुत ही कम मात्रा में, सॉरी ये आपका जल क्या होगा कम मात्रा में, तो सल्फ्यूरस अम्ल निकालेगा। क्या निकालेगा भाई, सल्फ्यूरस अम्ल। सल्फ्यूरस अम्ल का फार्मूला होता है H2SO3 होता है, ठीक है। ये ज़्यादा मात्रा में जैसे रिएक्शन करेगा क्या बनाएगा भाई, इसका जल क्या करता है, ये इसके ऑक्सीजन को ले लेता है। ज़्यादा मात्रा में तो ऑक्सीजन ज़्यादा होगा इसके पास, लेगा तो क्या बनाएगा, H2SO3 sorry H2SO4 बनाएगा, प्लस में क्या बनाएगा, नवजात हाइड्रोजन बनाएगा। क्या निकालेगा भाई, नवजात हाइड्रोजन बनाएगा, ठीक है। इस तरीके से काम करते हैं, क्या करते हैं भाई, इस तरीके से ये रिएक्शन करते हैं, ठीक है। समझ गए, बातें समझ गए, ठीक है भाई, समझ गए। तो भाई इसका काम क्या है, जैसे कि मैं इसको बात करूंगा, इसका बात करूंगा, सल्फ्यूरिक अम्ल का निर्माण करता है। एक बात बताना, ये सल्फ्यूरिक अम्ल भी निकाल सकता है, आप इसकी जगह पे SO3 भी लिख सकते हो, कोई टेंशन नहीं है, टेंशन मत लेना भाई। SO3 आप समझ रहे हो, SO3 तो SO3 ही निकाल लेना, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, वो तो दोनों निकलते रहते हैं, साइड साइड प्रोडक्ट में निकलते रहते हैं, दोनों निकलते रहते हैं। बातें समझ में क्या करना भाई, यदि मैं करूँ, ये जल है, जल के साथ मैं क्लोरीन भी मिला दूँ इसी के अंदर, क्या करूँ भाई, जल के साथ साथ क्लोरीन भी साथ में डाल दूँ, तो ये जो, जो नवजात हाइड्रोजन है ये क्लोरीन से अभिक्रिया करके HCl का निर्माण कर देंगे। वहां पर क्या होगा, फिर HCl निकलना शुरू हो जाएगा। क्यों ये अकेले क्यों निकला भाई, नवजात हाइड्रोजन क्यों निकला, ये इसीलिए निकला क्योंकि इसका ऑक्सीजन इसके पास चला गया तो ये अकेला बचा ना, तो उसे अकेला, जब हाइड्रोजन अकेला होता है तो उसे बोलते हैं नवजात हाइड्रोजन। क्या बोलते हैं, नवजात हाइड्रोजन। यदि इसी के मैं अंदर दूसरा लिख दूं, ये क्या था, दूसरा था, इसी के अंदर मैं दूसरा लिख दूं, क्या लिखूं भाई, SO2 है, इसी के साथ क्या कर दूं मैं, ये डाल दूं, इसी के साथ मैं डालता हूं भाई आपको सी एल टू डाल दूं, क्या डाल दूं, सी एल टू डालता हूं तो क्या बनेगा, एक बात बता रहा हूं मुझे। चलो फटाक से कमेंट करो भाई, फटाक से इस बात के लिए कमेंट करो कि क्या बनने वा, बनने वाला है, क्या बनने वाला है, जरा बताना तो भाई क्या बनने वाला है। आप कमेंट करो फटाफट, फटाफट कमेंट करो, ठीक है, बात समझ में आई, फटाफट आप लोग कमेंट करो भाई, कमेंट करो फटाफट, क्या बनेगा भाई, वही काम H two S O four, H two S O four, S O four भी कर सकते हैं, एस ओ थ्री भी कर सकते हो, आपकी मर्जी है, ठीक है। S O H two S O four और क्या बनेगा यहाँ पर एच सी एल बनेगा। यहाँ पर आपका नवजात हाइड्रोजन नहीं बनने वाला है, ये बातें तय रखना। क्या, क्यों? क्योंकि इसको साथ हाइड्रोजन अकेला घूम रहा था, अकेला क्या था भाई, घूम रहा था, अब इसको देने वाला कोई है, इसका साथ देने वाला कोई आ गया है, इसका साथ देने वाला कोई आ गया भाई। ये बंदा अकेला घूम रहा था, इसके साथ एक नए लोग आ गए जुड़ने के लिए। क्या हुए, नए लोग जुड़ने के लिए आ गए। अब ये अकेला नहीं घूम सकता, वो बोलेगा, क्लोरीन बोलेगी भाई कि नहीं भाई <coughs> आप अकेले नहीं घूम सकते, हम आपके साथ हैं। हम किस लिए कहे पड़े भाई, हम क्यों आए हैं, आपको तो अकेले लेने के लिए तो आए हैं, आपको साथ घुमाने के लिए आए हैं। तो करेंगे हम दोनों मिल के क्या करेंगे भाई, फटाक से क्या करेंगे, फटाक से निकालेंगे और एच सी एल बनाएंगे, ठीक है। फटाफट क्या करेंगे भाई, एच सी एल का निर्माण करेंगे, अम्ल बनाएंगे और दूसरे लोग को जलाएंगे। क्या करेंगे, दूसरे लोग को जलाएंगे। जानते ही हो भाई दूसरे अम्ल का काम क्या होता है भाई, जलाना। क्या करना है, जलाना। कपल लोग क्या करते हैं भाई, एक दूसरे को जलाते हैं, ठीक है, दूसरों को जलाते हैं। बातें समझ में आई? तो वही क्या करना भाई, कपलिंग कपलिंग करेंगे ये, और क्या करेंगे, दूसरों को जलाएंगे, और इसका काम ही होता है दूसरों को जलाने का, ठीक है। बात समझ में आई, दूसरों को जलाने का संक्षारण का काम होता है इसका, एच सी एल का, ठीक है। तो यदि हम बात करें किसी और के साथ कर सकते हैं भाई, यदि हम फेरिक लवण लेते हैं, क्या करते हैं भाई, फे, सॉरी फेरस लवण लेते हैं, क्या लेते हैं, फेरस लवण को या फेरिक लवण लेते हैं, तो काम क्या करेगा भाई, फेरिक लवण लेते हैं या फेरस लवण लेंगे तो उसके साथ क्या करेगा, यदि मेरे साथ मेरे पास मान के चलो क्या करता है, दूसरों को क्या करेगा, अपचयन कराना है, दूसरों को अपचयन कराना है, तो हमें क्या लेना पड़ेगा, फेरिक लवण लेते हैं भाई। अब देखना, ये तो इसके लिए था, ये ये वाले डिफिनेशन इसके लिए था, इसके लिए कुछ और होगा, ठीक है। अब देखना, अब देखना भाई, इसी साथ मैं क्या करता हूँ भाई, ये अलग से मैं दिखा रहा हूँ। मेरे पास क्या है, फेरिक क्लोराइड है। क्या है भाई, फेरिक क्लोराइड है। इसके अंदर मैं क्या डालता हूँ भाई, S two S O sorry S O two डालता हूँ। क्या करूँगा भाई, एस ओ टू डालूंगा। क्या काम करने वाले, फटाक से बताओ, फटाक से बताओ। एक बात तो देखो, रिएक्शन समझ में आ जाए ना, रिएक्शन समझ में आ जाए ना तो बस भूल जाना, भूल जाना सब कुछ। अब एक बात समझना, ये बोला है, ये बोला है कि ये अपचायक का काम कर रहा है। किसका काम कर रहा है भाई, अपचायक का काम कर रहा है। तो एक बात बताना, ये अपचायक का काम करेगा तो किसी दूसरे को क्या क्या कराएगा भाई, अपचयन कराएगा। जब ये अपचयन होने वाला है, इसका इसका क्या है भाई, जो फेरिक क्लोराइड है इसका क्या होगा, अपचयन होगा। क्या होगा, ध्यान से समझना, अब क्या बोले हो, आपने बोला है ये अपचायक का काम करेगा। किसका काम करेगा? अपचायक का। तो देखना यही तो अपचायक का काम करेगा। यदि ये अपचायक का काम करेगा तो किसी दूसरे का अपचयन कराएगा, उसी को तो अपचायक कहते हैं, किसी दूसरे का अपचयन कराएगा। अब दूसरे का अपचयन कैसे कराएगा भाई? इसका यानी कि ये फेरिक है प्लस थ्री में, यदि प्लस थ्री में है इसे बोलते हैं फेरिक। ये अपचयन होगा तो किस में जाएगा भाई, यानी एक अपचयन का मतलब होता है क्या, ऑक्सीकरण संख्या घटना या हाइड्रोजन का निकलना, यही होता है भाई। हाइड्रोजन यहाँ पर ऑक्सीजन तो है नहीं, ऑक्सीजन तो है नहीं, तो यहाँ पर क्या ऑक्सीकरण संख्या है, तो ऑक्सीकरण संख्या का निकलना, यानी कि ऑक्सीकरण संख्या टू हो गई, प्लस टू हो गई, यानी कि ऑक्सीकरण संख्या घट गई। तो इसे जब ऑक्सीकरण संख्या घट जाती है तो कहते हैं अपचयन। क्या कहते हैं? अपचयन, यानी कि प्लस थ्री से प्लस टू में जाएगा। तो यानी हमें तो पता है भाई ये क्या बनने वाले, आपको भूल जाओ, भूल जाओ, ज़्यादा रिएक्शन याद भी नहीं है ना तो भी काम कर जाओगे, क्योंकि इसकी दो ही ऑक्सीकरण संख्या होती है आयरन की, प्लस थ्री और प्लस टू। यदि वो अपचयन का काम करेगा तो ये क्या करेगा, प्लस थ्री को प्लस टू में बदल देगा। तो प्लस थ्री को प्लस टू में बदलने के लिए क्या करेगा भाई, F E F E C L two बन जाएगा। देखो अपचयन हुआ कि नहीं भाई, अपचयन हुआ कि नहीं? बिल्कुल हुआ। क्या हुआ भाई? अपचयन हुआ आपका, ठीक है। बातें समझ में क्या हुआ भाई? अपचयन हुआ। अब जानते हो इसको किसके किसके साथ मिलाओगे? जल भी तो होगा साथ में। क्या होगा भाई? जल भी साथ में होगा आपके, होगा कि नहीं भाई? जल होगा कि नहीं? अरे डालोगे जल तभी ना काम करेगा, गैस है यार, बिल्कुल गैस है, मिलाओगे इसको, ठंडा ठंडा करोगे, गैस लिक्विड बनाओगे तभी तो काम करेंगे जाके ये, ठीक है। बात समझ में आई? अब क्या भाई, अब जो मात्रा इसके साथ तो करा दिया भाई, इसका तो अपचयन करा दिया, अब खुद को क्या करेगा भाई? ऑक्सीकृत करेगा, खुद को ऑक्सीकृत करेगा। और खुद को ऑक्सीकृत करने के लिए क्या करेगा, इससे साथ क्या लेगा भाई, जल के साथ SO2 क्या बनता है भाई, ये बना लेगा, सल्फ्यूरिक अम्ल बनाएगा। क्या बनाएगा? सल्फ्यूरिक अम्ल बनाएगा। बात समझ गए, बात खत्म, बात खत्म हो गई, ठीक है। इस तरीके से काम कर जाएंगे, ठीक है, इस तरीके से। अब बचा क्या इसके अंदर, कुछ हाइड्रोजन, कुछ मात्रा में हाइड्रोजन भी बच जाएगी, और इसके साथ साथ क्या निकल जाएगा, थोड़ी सी बहुत मात्रा में क्या निकलेगा, HCl भी निकल जाएगा। उसको निकले या ना निकले कोई फर्क नहीं पड़ता, ये हमारा मेन है। क्या है भाई, हमारा ये मेन है, ठीक है, ये हमारा मेन है, इसको निकालना जरूरी है, ठीक है। बातें समझ में, यही दोनों तो काम करते हैं, इनके साथ यही दोनों मेन है इसके, उसको भूल भी जाओ कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, भूल भी जाओ कोई दिक्कत नहीं है। कि ये क्लोरीन क्यों ऐसा हो रहा है भाई, ये क्लोरीन निकल रहा है तो वो HCl के साथ निकल जाएगा। क्या करेगा, HCl के साथ, क्योंकि क्लोरीन की मात्रा कम हो रही है ना, कम होगी तो HCl के साथ वो निकल जाएगी, ठीक है, बात समझ गए। इस तरीके से भाई रिएक्शन याद हो या ना हो, आपकी रिएक्शन याद हो या ना हो, वो मैं करा दूंगा, ठीक है, बात समझ जाओ। सिर्फ आप बेसिक चीजें जान गए ना, आधी रिएक्शन तो आप मार जाओगे, सीधी सीधी बात है भाई। मेरे साथ यही है, मेरे साथ रहोगे ना तो आपको मैं कह रहा हूँ ना, आप बेसिक चीजें नहीं समझते हो, कक्षा ग्यारह ग्यारह में अच्छे से पढ़े हो तो पक्की बात मैं कह रहा हूँ ना, आधा चीज़ तो भूले भूले याद कर जाओगे, ठीक है। तुम्हें याद भी नहीं है तो भी लिख जाओगे। कैसे लिखोगे भाई, अब समझना, फिर से समझना इसको।
अब जानते हो अपचायक का काम कर रहा है, अपचायक करने का मतलब ये वाला पदार्थ अपचायक का काम करेगा तो किसी दूसरे का अपचयन कराएगा, खुद का ऑक्सीकृत कराएगा। अब जल डालोगे तभी तो ऑक्सीकरण, देखो अभी भूल जाओ, जल को भूल जाते हैं। आपने फेरिक फेरिकल फेरिक क्लोराइड लिया, क्या लिया, फेरिक क्लोराइड लिया, इसका अपचयन कराना, अपचयन कराएगा तो इसका मतलब क्या है, ये प्लस थ्री में, यहाँ पे प्लस थ्री है, प्लस टू में जाएगा तो क्या होगा, F E C L two बन जाएगा। अपचयन हो गया भाई, अपचयन हो गया। अब खुद का क्या कराना है, ऑक्सीकरण कराना है, खुद का ऑक्सीकरण कराना। ऑक्सीकरण कराने का मतलब क्या भाई, हाइड्रोजन को ऑक्सीजन को लेना, ऑक्सीजन से लेगा कहाँ से, बात आती है फंस जाती है। ऑक्सीजन कहाँ से लेगा, तुम्हें नहीं भी याद है, छोड़ो बात, बात खत्म करते हैं। तुम्हें पता नहीं भाई ऑक्सीजन कहाँ से लेगा, तो हम सोचेंगे भाई ऑक्सीजन कहाँ से देख सकते हैं। लो भाई ऑक्सीजन देने के लिए पानी डाल दो, लो पानी हो गया, कर गया भाई, ऑक्सीजन पा गया। बात समझ में आई, क्या करना भाई, ऑक्सीजन पानी हो तो भाई घर से उठाओ डाल दो, घर का कौन सा पानी लग रहा है अपना, कौन सा घर का पानी लग रहा है, ठीक है, कौन सा भाई पैसे का पानी आ रहे हैं, ठीक है, क्या करो पानी उठाओ डाल दो इसके अंदर, लो भाई काम कर गया। समझ गए क्या करना भाई, पानी उठाया और इसके अंदर फिल कर दिया, लो ऑक्सीजन भरपूर मात्रा में लो भाई, कहो कहो लो पकड़ो, क्योंकि आप जानते हो सल्फर डाइऑक्साइड है, पानी के पाती क्या बनता है, एच टू एस ओ फोर, क्या लेता है, अम्ल बना लेता है, क्या बनाता है, अम्ल बनाता है, ये तो पहले से पता है, बेसिक चीजें पता है, ठीक है। फटाक से डाले फट से बन गया, लो बन गए तैयार। इतना मेरा दो चीजें हो गई, दो चीजें रट्टा मारने की जरूरत नहीं, दो चीजें हो गई। तीसरी चीज क्या करना भाई, इसका क्या हुआ, क्लोरीन निकल रहा है तो कहीं ना कहीं इसके हाइड्रोजन के साथ निकलेगा, ठीक है, सल्फर तो जाएगा नहीं इसके साथ, क्या करेगा, क्लोरीन हाइड्रोजन के साथ निकल के फटाक से HCl निकाल देगा। इसको भूल भी जाओ कोई दिक्कत नहीं है, बात समझ। मेन मेरा दोनों यही है, दो मेरे यही मेन है भाई, ये मेरे दो अनमोल रतन है, करण अर्जुन है भाई, करण अर्जुन यही दोनों है, इनको वही रखना है। बकिया ये साइड आइटम वाले जो जानी लीवर टाइप के ना, उनको भूल जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जानी लीवर टाइप के ना, इनको भूल जाओ, कोई दिक्कत नहीं, कोई पूछने वाला नहीं, मूवी देख रहे हो मजे आएंगे, ठीक है। हमें तो मेन क्या भाई, किससे मतलब है, करण अर्जुन से, मेरे दो अनमोल रतन से मतलब है, यही है फेरिक क्लोर फेरस क्लोराइड और एच टू एस ओ फोर मेरे दो अनमोल रतन हैं, ठीक है। बात समझ में आई, करण अर्जुन है, ठीक है। अब भाई हमें बात करनी है, हमें बात करनी है इनके क्या हुआ, अपचायक गुण की बात हो गई। अपचायक गुण तो समझ में आ गया कैसे काम कर रहा है भाई, अपचायक गुण आई थिंक आपको समझ में आ गया पूरा, ठीक है। अब हम थोड़े से इनके देख लेते हैं विरंजक गुण के बारे में, ठीक है। विरंजक गुण काम कर सकते हैं कि नहीं, बिल्कुल करेंगे भाई, बिल्कुल करेंगे। यही काम करानी, यही काम विरंजक रूप में करती है, यही सेम अपचायक गुण का काम करती है, यही करता है। वहां पे नवजात हाइड्रोजन था, नाइट्रोजन, नवजात ऑक्सीजन था, वो क्या करता था, विरंजक का काम करता था। यहाँ पर नवजात हाइड्रोजन काम करेगा वही, ठीक है। ये भी कलर को उड़ा देता है, क्या करता है, ये भी कलर को उड़ा देता है। तो विरंजक का काम यही कर देगा, सेम रिएक्शन करेगा, सेम रिएक्शन विरंजक का काम कर रहा है, यही जाता है रंगीन पदार्थ के साथ मिलता है और रंगहीन कर देता है। क्या करता है भाई, रंगहीन कर देता है। कैसे कर देता है वही समझ लेते हैं भाई, वही हम समझ लेते हैं, समझ गया भाई। चलो ठीक है, विरंजक गुण लिख लेना भाई। अब हेडिंग डालना विरंजक गुण, यही सेम रिएक्शन लिखनी है भाई, सेम रिएक्शन दिखा रहा हूं मैं।
अरे नहीं डालना भाई, विरंजक गुण। क्या डालोगे? विरंजक गुण डाल देते हैं, ठीक है। बात समझ में, विरंजक गुण देखना है तो समझते हो क्या करते हैं, क्या करते हैं भाई, हम सल्फर डाइऑक्साइड को जल में घोलते हैं। क्या करते हैं? जल में घोलते हैं। जैसे ही जल में डालते हैं और उसमें क्या करते हैं, कपड़े को डालते हैं, किसी भी रंगीन पदार्थ को डालते हैं, वो क्या करता है, उसको रंग को उड़ा देता है। क्या करता है? रंग को उड़ा देता है। देखो कैसे उड़ाता है, देखना क्या करता है भाई, सल्फर डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड जल से अभिक्रिया करके क्या करता है भाई, अभिक्रिया करके नवजात हाइड्रोजन देता है जो किसी रंगीन पदार्थ को रंगहीन कर देता है। क्या करता है भाई? रंगहीन कर देता है। बात समझ में क्या करता है भाई? रंगहीन कर देता है। कैसे देखता है करता है भाई, एच टू एच टू ओ है, जल है आपके पास, क्या करता है? सल्फर डाइऑक्साइड है, इनके साथ क्या करता है? काम करेगा, ये इनके साथ रिएक्शन करेगा। आप जानते हो सल्फर डाइऑक्साइड रिएक्शन करती है, ऑक्सीजन से क्या बनाती है भाई? H two S O four बनाती है। क्या बनाती है? H two S O four और नवजात हाइड्रोजन देती है। क्या देती है भाई? नवजात हाइड्रोजन देती है। और ये नवजात हाइड्रोजन जो है वो क्या करते हैं, किसी पदार्थ को अपचयित कर देंगे। क्या कर देंगे? अपचयित करने। अपचयित करने का मतलब हाइड्रोजन का जुड़ना, हाइड्रोजन का जुड़ना। जैसे ये रंगीन पदार्थ है, रंगीन पदार्थ है, ठीक है। अब इसके साथ क्या करता है, ये नवजात हाइड्रोजन आता है या फिर ऑक्सीजन आता है तो वो भी यही काम करता था, ठीक है। तो नवजात ऑक्सीजन आता है और इसे क्या रिएक्शन करता है, अब क्या करता है, इसे क्या करता है भाई, रंगहीन कर देता है। क्या करता है? रंगहीन कर देता है, रंगहीन पदार्थ। समझ गए? क्या करता है भाई? रंगहीन पदार्थ बना देता है। अब एक बात ध्यान रखना, अब एक बात ध्यान रखना, ये किसकी वजह से हुआ है? हाइड्रोजन की वजह से। किसकी वजह से? ऑक्सी, आ, मतलब इसका मतलब अपचयन की वजह से। इसका बोल देंगे अपचयन हुआ। क्या हुआ? अपचयन हुआ है, ठीक है।
अपचयन हुआ। अब कहीं से यदि मैं करा दूं इसका ऑक्सीकरण, क्या करा दूं मैं, ऑक्सीकरण करा दूं, तो फिर से ये क्या हो जाएंगे भाई, रंगी रंगीन हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, रंगीन हो जाएंगे। तो इसका मतलब इसका जो रंगहीन करने का प्रक्रम है या रंगहीन किया हुआ है, ये इसका रंगहीन क्या है भाई, आपका अस्थायी है। क्या है, अस्थायी। क्यों भाई, क्यों अस्थायी, ये समझ जाओ। क्या कर रहा है, ये कर रहा है हाइड्रोजन इसको दे रहे हो, अपचयन हुआ, अपचयन हुआ तो रंगहीन हो गया। बात समझ में, रंगहीन हुआ, रंगहीन होता है इसका मतलब जैसे इसको खुले में छोड़ते हो, ऑक्सीजन ढेर सारी मात्रा में, फटाक से ऑक्सीजन को क्या करेगा, रख लेगा, बोलेगा भैया तुम मेरे कलर को उड़ाए हो, बोलता है ये इसको हाइड्रोजन को, भाई मेरे कलर को तुमने खाया है, ठीक है, किसकी वजह से, अपचयन की वजह से। चलो भैया आने दो ऑक्सीजन को, किसको आने दो ऑक्सीजन को, इससे मिलके मैं तुमको कर, क्या कर दूंगा, तुम्हारा जो रंगहीन का मेरा कलर को उड़ाया हो ना, मैं कलर वापस कर लूंगा। क्या करूंगा मैं, कलर वापस कर लूंगा। जैसे आप लोग गेम वोम खेलते हो ना, गेम वोम खेलते हो ना, कोई आपकी कोई बॉल ले लो, ले ले, या कोई भी कोई चीज़ क्या करता है वो आपसे छीन लेता है, तो क्या करते हो आप, क्या करते हो, कहते हो ना भैया को आने दो बताते हैं, कहते हो कि नहीं, कहते हो ना भैया को आने तो बताते हैं, तुम्हारे बाल लिए हो ना ले लेंगे तुमसे, वापस ले भी लेते हो। सेम कहानी भाई, सेम कहानी। इसने कहता है मेरा कलर छीने हो ना, आने दो ऑक्सीजन भैया को, हम क्या करते हैं वापस ले लेंगे, ठीक है। तो वही बात करनी भाई, वही बात करनी है। तो लिख लेना भाई, यह क्या कहोगे, यह प्रक्रम, यह प्रक्रम अस्थायी होता है। क्या होता है, अस्थायी होता है। अतः रंगहीन पदार्थ, रंगहीन पदार्थ क्या होता है भाई, ऑक्सीजन पाकर वायु में, ऑक्सीजन पाकर वायु में ऑक्सीजन पाकर क्या करता है भाई, क्या होता है, रंगीन हो जाता है। क्या होता है, रंगीन हो जाता है, या फिर पाकर ऑक्सीकृत होकर, ऑक्सीकृत होकर रंगीन हो जाता है। क्या हो जाता है भाई, रंगीन हो जाता है। ये बात है, ठीक है। बोला भैया आने दो ऑक्सीजन को, मैं ऑक्सीकृत हो जाऊंगा। क्या हो जाऊंगा भाई, मैं ऑक्सीकृत हो जाऊंगा और फटाक से मैं क्या हो जाऊंगा भाई, रंगीन हो जाऊंगा। फिर से मैं ऑक्सीकृत होऊंगा और फिर से मैं रंगीन हो जाऊंगा जो पहले था, ठीक है। बात समझ में, इस तरीके से बोलते हैं। इसका जो रंगहीन पदार्थ का या प्रक्रम है रंगहीन करने का, वो अस्थायी होता है। क्या होता है, अस्थायी होता है। इसीलिए इससे हम लोग क्या करते हैं, कपड़े का रंग का को उड़ाते नहीं। इसीलिए कभी आपने विरंजक यानी कि आपने कपड़े को कलर को उड़ाने के लिए आपने कभी भी SO2 का इस्तेमाल नहीं किया होगा। क्या हुआ भाई, SO2 का इस्तेमाल आपने कभी नहीं किया होगा। आपने हमेशा क्या करते हो, आपने हमेशा क्या करते हो, सल्फर क्या कहते हैं, ब्लीचिंग पाउडर का इस्तेमाल करते हैं। क्या करते हो, ब्लीचिंग पाउडर का इस्तेमाल करते हैं। क्यों? क्योंकि वो अस्थाई होता है। क्या होता है, अस्थाई उसका होता है, अस्थाई करेगा, ठीक है, बातें समझ में, यानी वो ऑक्सीजन के थ्रू करता है। किसके थ्रू करता है, ऑक्सीजन के थ्रू करता है। तो हम क्या करते हैं भाई, उसका वो वाला जो होता है वो वाला क्या होता है, अस्थाई होता है, इसलिए उससे हम कलर को उड़ाते हैं, इससे कलर को उड़ाते नहीं है, क्योंकि अस्थाई भाई, पहले कलर उड़ाएं फिर बाद में वही कलर लग जाएगा, फिर से वो ऑक्सीजन की उपस्थिति में जाएगा, ऑक्सीजन से मिलेगा, फिर से कलर ले लेगा, तो क्या मतलब हुआ मेरा, कोई मतलब नहीं हुआ, ठीक है, बात समझ में। इस तरीके से इनका बात कर लेंगे, ठीक है। विरंजक गुण ये हो जाते हैं इनके खत्म। क्या होता है भाई, विरंजक गुण हो जाते हैं यहाँ पे खत्म। अब हमें पढ़ना है इनका उपयोग। उपयोग पढ़ने के बाद हम पढ़ेंगे इनके संरचना। क्या पढ़ेंगे भाई, संरचना पढ़ेंगे। इनके उपयोग के बाद हम संरचना पढ़ेंगे, अब हो जाएगा सल्फर डाइऑक्साइड का बात खत्म, ठीक है। तो हम बात बात कर देंगे यहीं पे खत्म कर देंगे, ठीक है। तो पहले हम पढ़ लेते हैं इनका उपयोग, हम उपयोग कहाँ कहाँ कर सकते हैं उन्हीं को देख लेते हैं भाई, कहाँ कहाँ कर सकते हो जरा बताना तो मुझे, यदि आपको एक दो भी आता हो तो बता सकते हो। चलो भाई, कुछ नहीं आ रहा है तो एक चीज़ तो आनी ही चाहिए यार, कुछ नहीं आ रहा तो एक चीज़ तो आ जानी चाहिए। क्या आनी चाहिए भाई, एक चीज़ आ जानी चाहिए कि हर एक केमिकल का हम लोग कहाँ इस्तेमाल करते हैं, हर एक केमिकल का हम लोग इस्तेमाल करते हैं आपके प्रयोगशाला में। कहाँ करते हैं भाई, प्रयोगशाला में। तो एक बात तो लिख ही सकते हो आप लोग, हर जगह लिख सकते हो क्या कि प्रयोग, इनका इस्तेमाल प्रयोगशाला में किया जाता है, ठीक है, इनका उपयोग प्रयोगशाला में किया जाता है, ये बात तो सभी लिख सकते हो। क्या कर सकते हो भाई, सभी लिख सकते हो, समझ गया भाई। तो लिख लेना भाई उपयोग, उपयोग लिखते भाई। उपयोग में पहला लिखना कहाँ पर इस्तेमाल करते हो भाई, सल्फ्यूरिक अम्ल बनाने में। क्या करते हो पहला, सल्फ्यूरिक अम्ल बनाने में, ठीक है। पहली बात तो यही है, सल्फ्यूरिक अम्ल बनाने में होता है। दूसरी बात लिख लेना भाई, क्या करते हैं दूसरा काम कहाँ करते हैं इसका इस्तेमाल, दूसरा हम करते हैं भाई इनका शीतलक के रूप में। किसके रूप में, शीतलक, शीतलक के रूप में, यानी कि ठंडा करने के लिए, ठीक है, ठीक है, बातें समझ में, क्या करने के लिए भाई, ठंडा करने के लिए बात करते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं भाई, तीसरी बात करते हैं विरंजक के रूप में, ऊनी रेशमों को, ऊनी रेशमों के विरंजक के रूप में, ठीक है, विरंजक के रूप में इस्तेमाल करते हैं। और नेक्स्ट बात लिख लेते हैं भाई, नेक्स्ट बात कहाँ लिख सकते हैं भाई, चौथा कहाँ कर सकते हैं, चौथा जो इनका इस्तेमाल करते हैं वो करते हैं जीवाणुनाशक के रूप में, ठीक है, जीवाणुनाशक के रूप में, मतलब जीवाणु मारने के रूप में, ठीक है, जीवाणुनाशक के रूप में, समझ गए। अब नेक्स्ट की बात कर लेते हैं भाई, सल्फाइड, पांचवा लिख लेना, सल्फाइड तथा बाई सल्फाइड बनाने में क्या करते हैं भाई, सल्फाइड, सल्फाइड व बाई सल्फाइड, सल्फाइड कह लो या सल्फाइड, सल्फाइड व बाई सल्फाइड, ठीक है। क्या करते हैं भाई, सल्फाइड और बाई सल्फाइड। बाई सल्फाइड का मतलब हाइड्रोजन बाई, हाइड्रोजन सल्फाइड की बात कर रहा है, ये वाला है। सल्फाइड का मतलब क्या, S O three double minus, ठीक है, या बाई सल्फाइड का होता है H S O three minus charge, इसको बोल रहा है, ठीक है। इनके निर्माण यानी किसी भी धातु के साथ हो सकता है, किसी के साथ हो सकते हैं या हाइड्रोजन के साथ हो सकते हैं, ठीक है। बात समझ में आई, बात ये समझ में आ गई, ठीक है। इसको क्या कहते हैं भाई, इनके रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं, इनके रूप में। अब हमें लास्ट इसकी पढ़नी है भाई, संरचना पढ़नी। क्या होती है संरचना पढ़नी, ये क्या होती है संरचना, संरचना कैसी होती है, इनके अंदर कोण का कोण कितना होता है और इसके अंदर क्या होता है भाई, इनका वो संकरण क्या होता है, ठीक है, संकरण क्या होता है, ये सारी चीज़ें पढ़नी है। संरचना तो जानते ही हो भाई, संरचना तो आप लोग जानते ही हो, ठीक है। तो संरचना जानते हो क्या होता है भाई, कोण मैंने पीछे भी बताया था SO2 के बारे में जब पढ़ा रहा था मैं पीछे भी बताया था इसके बारे में, संकरण के बारे में इनके सारी चीज़ें मैंने बताई थी पीछे। कोण के बारे में कि एक सौ उन्नीस अंश का कोण होता है, S O two, sorry S P three क्या होता है, एस पी टू इनका संकरण होता है। तो हेडिंग डाल लेना भाई संरचना, लिख लेना क्या होता है भाई, एस ओ टू की, एस ओ टू में एस पी टू संकरण होता है तथा इसकी संरचना, इसकी संरचना कोड़ी होती है। क्या होती है, कोड़ी होती है, ठीक है, या बिगड़ी हुई, ठीक है, देख लेना भाई। त्रिकोणी नहीं, सिर्फ मैंने कोड़ी बोला। कैसे होती भाई, कुछ इस तरीके से होती है, ठीक है, बात समझ में आई। और इनकी क्या होती है बंद लंबाई, इनकी बंध लंबाई किसके किसके बीच में भाई, एस ओ एस ओ के बीच में, ठीक है। बंध लंबाई एक सौ तिरालीस पिकोमीटर होती है। क्या होती है, पिकोमीटर होती है, ठीक है। इसकी जो कोण होता है तथा कोण, तथा कोण क्या होता है, 119 डिग्री होता है। क्या होता है, 119 डिग्री, यानी कि इसको इससे इस तरीके से, और होता है एक सौ तिरालीस कोण, ठीक है, पिकोमीटर। बात समझ में, कोण इतना होता है और संकरण ये होता है। संकरण तो जानते ही हो क्या होता है, एस पी थ्री होता है, एस पी टू होता है, ठीक है। संरचना कोणी होती है। बात समझ में, इस तरीके से बात कर लेंगे, ठीक है। बात समझ में आई, इस तरीके से इनकी बातें करने वाले हैं या हो जाती है, ठीक है। बात समझ में आई। अब भाई बात करते हैं, ये हुआ बात खत्म, इनकी बात हुई क्या खत्म, इनकी बात हुई यहाँ पे खत्म। सल्फर डाइऑक्साइड आपका हुए खत्म। अब हम बात करेंगे आगे के लेक्चर, लेक्चर में नई बातें करेंगे, ठीक है। तो भाई आपको चलते हैं यहाँ पे छोड़ के चलते हैं हम, ठीक है, आपको छोड़ के चलते हैं। आप यहाँ तक तब तक पढ़ते रहिए, अगला लेक्चर आपके लिए एक नया होगा, ठीक है, एक नई टॉपिक होगी, नई चीज़ होगी। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।